वेलकम टू नेक्स एक जाओं आज है 19 नौवमर 2018 और 19 नौवमर 2018 से कर इंटरविल्स की जितने भी important question बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे और हर question से related important fact मैं आपको बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखी लाश्ट में मैं आपसे question भी पूछूँगा उसका answer आपको comment box में बताना है आज के इस वीडियो की PDF फाइल आप इस वीडियो के discussion से डाउलोड कर सकते हैं PDF आप हमारे Telegram गूरूप से भी डाउलोड कर सकते हैं Telegram गूरूप पर आपको सारे PDF एक साथ मिल जाएंगी और Telegram गूरूप का link मैंने इस वीडियो के description में दे दिया है तो आप उस link पर click करके Telegram गूरूप जोइन कर सकते हैं तो चलिए start करते हैं पहला question है हाली में राश्टपती रामनात कोबिन कितने देशों की यात्रा पर गए हैं तो अब ही हली में हमारे राश्टपती रामनात कोबिन दो देशों की यात्रा पर गए हैं यानि किस question का? C options आई है अच्छा अब राश्टपती दो देशों की यात्रा पर गए हैं तो ये दो देश कौन-कौन से हैं? तो ये दो देश हैं बियतनाम और ऑस्टेलिया पहले राश्टपती बियतनाम जाएंगे 18 तारिक से 21 तारिक तक राश्टपती बियतनाम में राएंगे और 21 नवंबर से 24 नवंबर तक राश्टपती ऑस्टेलिया में राएंगे तो अब मैं आपको इन दोनों ही देशों के बारे में बता आएता हूं पहले आप मैप में देखी यह है बेतनाम बेतनाम की केपिटल है हनुई बेतनाम की करंजी है बेतनामी डॉंग और बेतनाम की प्रजेंट टाइम पर प्रामिनिस्टर कौन है एन एस वेक अब आते हैं Australia पे आप मैप में देखिए ये है Australia Australia की capital है केनवरा Australia की currency है Australian dollar और Australia की present time पे प्राइम मिनिस्टर कौन है Scott Morrison तो इतना आपको इन दोनों देशों के बारे में याद रखना है अच्छा अब राष्टपती गए हैं तो राष्टपती से भी ये question मनता है राष्टपती रामनात कोविन हमारे कौन से नम्मर के राष्टपती हैं तो present time पे जो हमारे राष्टपती है रामनात कोविन ये 14 में नम्मर के हमारे राष्टपती हैं ये भी एक important question है ये भी आप याद रखिए अच्छा आज की इस वीडियो का हम target रखते हैं 40,000 like का अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है helpful लगता है तब आप इस वीडियो को like जरू किया करो और like करने के बाद आपके पास जो भी study related whatsapp और face-up ग्रोप हैं उनमें आप इस वीडियो को share जरू कर दिया करो और मैं आपको भी बोलता हूँ daily morning में उठकर अपने लिए एक target fix करो चाहे चोटा साई target fix करो लेकिन daily morning में उठकर अपने लिए एक target fix करो और अपना पूरा दिन उस target को achieve करने में लगा दो यह 40,000 like का target में अपने लिए set करता हूँ अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तब आप इसे like किया करो और अगर आपको लगता है कि इसमें कोई improvement हो सकता है तो आप Instagram पे मुझे पता सकते हो और इस वीडियो के comment box में भी मुझे बता सकते हो इंस्टागरम पे इंद्री सार्सी सर्च करके आप में अगरे साथ चुड़ सकते हो नेक्स कुशन है यानि कि इस कुशन का B option सही है अच्छा आप image में देखी यह हैं गुकेस D और इन्होंने 200 केड़ेट 17 चेम्पिंछिप में गूल्ड मेडल जीता है इनके अलावा Sabita Sri ने भी गूल्ड मेडल जीता है अब यहां से एक कुशन और बन सकता है कि यह 200 केड़ेट 17 चेम्पिंछिप हुई कहां पे है तो यह हुई है इस पेन में ये भी आपको ध्यार रखना है नए सुशन है हाली में देश में कितने fast track court इस्तापित करने की गोशना की गई है तो अभी हाली में हमारे देश इंडिया में 1023 fast track court इस्तापित करने की गोशना की गई है यानि किस कुशिन का बे options है अच्छे ये गोशना किस ने की है तो हमारी महिला एबंपाल विकास मंतराले ने ये गोशना की है कि इंडिया में 1023 fast track court इस्तापित की जाएंगे जिसमें से 777 पहले चरड में स्तापित की जाएंगे और बचे हुए 246 दूसरे चरड में स्तापित की जाएंगे आपने निर्वया फंड का नाम सुनाओगा निर्वया कांड के बाद ये बना था निर्वया फंड तो निर्वया फंड से ही 1023 fast track court बनाए जाएंगे जिससे कि महिलाँ से related जितने भी मामले लंबित है यानि कि जो मामले अभी pending हैं उनको solve किया जा सके अच्छा एक कुशन और बन सकता है कि निर्वया फंड की स्तापना का होई थी तो निर्वया फंड की स्तापना होई थी 2013 में नए क्कुशन है यानि किस कुशन का C options आईए अच्छा ये तीन नए सदस से नामित किया है तो इनकी नाम क्या है पहली है दूसरी है और तीसरी है ये तीन नए सदस से नामित किये गए है राश्टी महिला आयोग है और राश्टी महिला आयोग को इंगलिस में क्या कहते है National Commission for Women अब राश्टी महिला आयोग से भी एक कुशन बन सकता है कि राश्टी महिला आयोग की प्रजेंट टैम पे प्रेसिडेंट कौन है तो रेखा सर्मा प्रजेंट टैम पे रास्टी मैला आयों की प्रेसिडेंट है Next question है, हाली में भारत का पहلا हांथी एस्पताल कहां खोला गया है तो अभी हाली में इंडिया का पहला हांथी एस्पताल कोला गया है मत्रा में यानि कि इस question का C options है यह इंडिया का पहला elephant hospital है और इसमें हांथियों का treatment किया जाएगा अब हांती की बात है तो एक कुश्चन कई बार कम्टीटेव एक जब में पूछा गया है कि इंडिया में प्रोजेक्ट एलिफेंट कब सुरू हुआ था ये भी most important कुश्चन है इंडिया में प्रोजेक्ट एलिफेंट सुरू हुआ था 1992 में और इससे भी ज़्यादा important है कि इंडिया में प्रोजेक्ट टाइगर कब सुरू हुआ था अब प्रोजेक्ट एलिफेंट की बात आई है तो तुरंत मायंड में आजारा चाहिए कि प्रोजेक्ट टाइगर कब सुरू हुआ था तो इंडिया में Project Tiger शुरूगा था 1973 में तो ये दोनों आपको ध्यान लख नहीं है Project Tiger 1973, Project Elephant 1992 Next question है हाली में भारत और चीन के बीच नौमी रच्छा और सुरच्छा वारता कहां आयुजित की गई है तो अभी हाली में भारत और चीन के बीच नौमी रच्छा और सुरच्छा वारता आयुजित की गई है Beijing में यानि की discussion का B options है अब ये इंडिया और चाइना के बीच नौमी रच्छा और सुरच्छा वारता है तो चाइना के बारे मैं आपको बताता हूँ कई दिनों से चाइना के बारे मैं आपको नहीं बता है आप मैप में देखिए ये हैं चाइना चाइना की केपितल है Beijing चाइना की करंसी है Rain Winby और चाइना की करंसी को कौन जारी करता है Pupils Bank of China जैसे इंडिया की करंसी को RBI जारी करता है उसी तरह से चाइना की करणसी रेन मिन भी को Pupils Bank of China जारी करता है और चाइना की present time पे प्रेसिडेंट कौन है? C. Zinfeng Next question है हाली में किसकी रिपोर्ट के अनुसार भारत में Mobile Banking Lending सितंबर महां में तीन गुना हो गया है तो अभी हाली में भारती Reserve Bank की एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग सेप्टेंबर मन्त में इंडिया में Mobile Bank Lending तीन गुना हो गया है यानि कि इस question का C options आई है जो आप Mobile में एप इंस्टॉल करके पैसे को transfer करते हो ये transfer इंडिया में सेप्टेंबर मन्त में तीन गुना तक बढ़ गया है किसकी रिपोर्ट के according है RBI की रिपोर्ट के according अब RBI के बारे में आपको उता कहा हूँ RBI की स्थापना कब होई थी RBI की स्थापना होई थी 1935 में RBI के headquarters कहां पे है Mumbai में और RBI के present time पे governor कोई है उर्जित आर परटेल और उर्जित आर परटेल RBI के कौन से नंबर के governor है 24 में नंबर के governor है Next question है हाली में स्री रेडुका जी मेला कहां शुरू हुआ है तो अभी हाली में स्री रेडुका जी मेला शुरू हुआ है हिमाचल प्रदेश में यानि कि इस question का B options है भगवान परसुराम की माता का नाम था स्री रेडुका जी और इनी के नाम पे ये मेला आयुजित किया जाता है हिमाचल प्रदेश में तो अभी हाली में ये हिमाचल प्रदेश में सुरू हो गया है अब हिमाचल प्रदेश में सुरू हो आया तो map में देखी ये है हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश की capital है सिमला हिमाचल प्रदेश के present time पे chief minister है जैराम ठाकोर और हिमाचल प्रदेश के present time पे governor कौन है आचारे देबरत नेक्क् Weeks region है हाली में अम्रेस्वर प्रताप साही ने किस राज के हाई कोट के मुखे नयदीज की रूप में सपत ली है तो अभी हाली में अम्रेस्वर प्रताप साही यानि कि AP साही ने बिहार के पटना हाई कोट के नए चीप जस्टिस के रूप में सपत ले ली है यानि कि इस question का बी option सही था और जब ये declare हुआ था कि APCI पटना High Court के नए Chief Justice बनेंगे तब भी मैं आपको बताया था और अब इन्होंने officially सफ़त ले ली है अच्छा इनको सफ़त किस ने दिलाई है इनको सफ़त दिलाई है बिहार के गवर्नर लाल जी टर्णनने मैं आपको बताया है जब भी High Court के Chief Justice अपटन होते हैं तो उनको सफ़त कौन दिलाते हैं उस राजी के गवर्नर दिलाते हैं अभी Chief Justice से related continue question आ रहा है मैं आपको continue बताया है सबसे पहले question कुण सा आया था S.K.S.E.T. ये मद्य प्रदेश High Court के Chief Justice बने थे उसके बाद question क्या आया था संजेक करोल त्रपुरा High Court के नए Chief Justice बने थे उसके बाद क्या question आया था गोबिंद मातुर लाबाद High Court के नए Chief Justice बने और अब ये एपी साई बन गए है पटना High Court के नए Chief Justice तो इसी तरह से आप revise कर लिया करो अगर आप revise कर लोगे तो चीजे और अच्छी से आपके mind में set हो जाएंगी Next question है हाली में किस का नाम Fortune ने 2018 Business Person of the Year की सूची में रखा है तो अभी हाली में सांतनू नरायण का नाम Fortune ने 2018 के Business Person of the Year की लिष्ट में रखा है याने किस कुश्चिन का C options है ये हैं सांतनू नरायण ये जो आपको image में दिखाई दे रहे हैं यही हैं सांतनू नरायण और ये Adaf के CEO हैं Adaf Photoshop, Adaf Reader ये नाम आपने सुना हुआ तो Adaf के ये CEO हैं और इनका नाम Business Person of the Year की लिष्ट में सामिल किया गया है चलते हैं Next Question पे Next Question है हाली में CII Agrotech का आयोजन कहां किया जाएगा तो अभी हाली में CII Agrotech का आयोजन किया जाएगा चंडीगण में यानि किस Question का C options आई है ये एक दिसम्बर को शुरू होगा CII Agrotech और इसका उद्गार्टन करेंगे हमारे राष्टपती रामना कोहिन अच्छा इस बार के CII Agrotech का बिसे क्या होगा यानि कि इसकी थीम क्या होगी तो इसकी थीम होगी Technology in Agriculture Increasing Farmers Income तो ये होगी इस बार की थीम Next Question है हाली में WDOR कम मनाया गया है तो अभी हाली में 18 November को WDOR मनाया गया है यानि किस Question का B options है अब आपको समझ में नहीं आया होगा कि WDOR होता क्या है तो इसकी फुलपॉम आपको याद होने चाहिए WDOR की फुलपॉम होती है World Day of Remembrance for Road Traffic Victims तो ये है WDOR और ये हर साल नवंबर के तीसरे संडे को मनाया जाता है और इस बार नवंबर का तीसरे संडे का पड़ा है 18 नवंबर को इसलिए 18 नवंबर को मनाया गया है World Day of Remembrance for Road Traffic Victims अच्छा इसकी सुरुवात कब होई थी तो इसकी सुरुवात होई थी 1993 में अब लाश्ट वीडियो के कुश्चन का आंसर लाश्ट वीडियो मैं आपसे कुश्चन पुचा था कि हाली में Oxford World of the Year किस वर्ड को गोसित किया गया है तो 2018 का Oxford World of the Year गोसित किया गया टॉक्सिक को यानि कि इस कुश्चन का B option सही था और लगबख सभी श्ट्रेंड ने इसका अंसर सही दिया है Mostly श्ट्रेंड ने इसके बारे में डेटेल में लिखा मैं आपको एक बार फिर बोलू माँ सिंगल भी कुश्चन गलत नहीं हो सकता अब आपके लिए आज का कुश्चन आपके लिए आज का कुश्चन है हाली में किस देश ने क्रत्रिम सूरज बनाया है चार ओप्सन दिये गए इनमें से आपको अपना आंसर बताना है और इसके अलाबा हम हमारे Facebook पर प्रीबियस यर के कुश्चन डेली पोस्ट करते हैं तो आप Facebook पर Next Exam सर्च करके हमारा Facebook पेज जॉन कर सकते हैं क्योंकि प्रीबियस यर के कुश्चन आपको बहुत हैँ अगर आपको किसी कुश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने career से related भी कोई भी problem है तो आप Instagram पर IndresRC Instagram पर IndresRC सर्च करके आप मेरी साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी doubt, कोई भी confusion, without any hesitation डिसकस कर सकते हैं आज की वीडियो का आप target जरू याद रखना आज की वीडियो का target है 40,000 लाइक का तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, helpful लगा है तब आप इस वीडियो को like जरू करना और like करने के बाद आपके पास जो भी study related groups हैं उनमें आप इस वीडियो को share जरू कर देना तो ये था आज का अमारा current interface का वीडियो आपको ये वीडियो कैसा लगा, please comment box भी जरू बताना और अगर अभी तक भी आपने अमारे इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसे आप subscribe जरू कर लिजिए आपको इस चैनल से निश्चे थी बदद मिलेगी जब भी आप इसे subscribe करेंगे तो बरावर में एक bell icon में के आएगा आप उस bell icon पर जरू क्लिक कर लें जिससे कि आपको daily morning में current interface की वीडियो मिलती रहे next exam always with you thanks for watching